नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार मैं naresh mahanand आपका life show में स्वागत करता हूं। और आज जो चर्चा का विषय है दोस्तों कि माँ-बाप का कहना लड़की पैदा नहीं होना, इस विषय पर आज हम चर्चा करेंगे। दोस्तों आज पूरे भारत देश का यही चलन है कि आज कहीं भी लड़की पैदा होता है या हॉस्पिटल में या घर में या कहीं भी हुआ हो तो वो क्या करते हैं, लड़की को मार देते हैं या फिर कूड़ेदान में फेंक देते हैं या किसी को दान कर देते हैं। इस प्रकार से वो लड़की को रखना नहीं चाहते हैं। जैसे कि आज लोगों की सोच है कि लड़का पैदा होगा तो वो हमें पालेगा पोसेगा, हमारा वंश बढ़ाएगा, आगे हमारा बिजनेस संभालेगा, हमें हमारा घर संभालेगा, हमारे, हमें देखेगा, देख रेख करेगा, इस प्रकार से उनकी सोच रहती है। और लड़की पैदा होगी तो वो ये सोचते हैं कि समाज में हर समय हमें बदनामी सहना पड़ेगा, हमें सर झुका के रहना पड़ेगा लड़के, लड़के वाले लोग के पास, और हमें शादी में खर्च करना पड़ेगा, दहेज देना पड़ेगा, और इस प्रकार से लड़की तो कोई काम की है ही नहीं, लड़की को क्या संभाल पाएगी, इस प्रकार से लोगों की सोच है, मतलब लड़की और लड़का के विषय में। जिस प्रकार से वो जितना भी सोचे रहते हैं कि लड़का पैदा होगा तो ऐसा होगा, लड़की पैदा होगी तो ऐसा होगा, लेकिन ये सब वो मनुष्य भूल जाता है कि उसकी पूरी जितनी भी सोची समझी जो सोच रहती है वो उल्टा हो जाता है, क्योंकि दुनिया की रीत है, क्योंकि दुनिया में ही इस प्र-, इस प्रकार से लिखा हुआ है। और जब लड़का पैदा होता है और बड़ा होता है तो हर अप-, अपनी इच्छा पूरी करता है लड़का, और जीत करता है कि मेरी ये इच्छा पूरी करो। और, और बाप माँ भी उसकी इच्छा इसीलिए पूरा करते हैं क्योंकि इस, ये, इससे हमारा वंश आगे बढ़ेगा, ये हमारे बिजनेस को संभालेगा, हमें संभालेगा। लेकिन वो जब जैसे ही बड़ा होता है तो पूरा उल्टा हो जाता है उनकी सोच। वो जैसे ही बड़ा होता है, बिजनेस करता है, वो अपने, अ, मतलब इच्छाओं को पूरी करता है, अपने, अ, शादी करता है, अपनी शादी करता है। तो जब उसका शादी होता है तब वो अपने माता-पिता को क्या करता है, नकार देता है, धिक्कार देता है, और उन्हें लात मार करके वो बुढ़ा बुढ़ी को घर से बाहर निकाल देता है, या तो फिर वो वृद्धाश्रम में अपने माता-पिता को डाल के आ जाता है, क्योंकि कौन सेवा करेगा, हैं? कौन उनकी, अ, मतलब हर समय किचकिच किचकिच सुनते रहेगा, कौन उनकी इच्छा पूरी करेगा, कौन उनको पैर दबा देगा, कौन उनको गर्म पानी करके देगा। ये सभी चीज़ें ना बहू, अ, करेगी और ना ही बेटा, क्योंकि बेटा अगर ठीक रहने से बहू भी ठीक रहती है। तो इस प्रकार से पूरा उल्टा हो जाता है। और बेटी, बेटी जब पैदा होती है तो बचपन से लेकर के वो ब-, मतलब उसके जवानी तक वो पूरा घर का काम संभालती है, घर का काम करती है, खाना बनाती है, झाड़ू पोछा करती है, अपने माता-पिता का सेवा करती है, और एक अच्छा आदर्श बन करके अपनी मतलब मैं एक बेटी हूँ ऐसा बोल करके जताती और बताती है। और लोग इसीलिए ही अपने उस बेटी का प्यार जब, अ, बहुत मिलता है तो शादी, अ, होने के बाद वो रो करके उसको विदा करते हैं। तो ये है बेटा और बेटी का, क्योंकि वचन में भी यही लिखा है कि लड़का का जब शादी होगा तो लड़का अपनी पत्नी को ले करके अपने माता-पिता से अलग हो जाएगा बोल करके bible में लिखा हुआ है, और अपनी पत्नी के इच्छाओं को पूरी करेगा, माता-पिता के इच्छाओं को पूरी नहीं करेगा, क्योंकि ये, अ, bible में लिखा है खुद ब खुद। और वो अलग हो जाएगा और अलग हो करके वो अपना परिवार की इच्छा को पूरी करेगा। इस प्रकार से है दोस्तों। जब परमेश्वर पक्षपात नहीं करता, लड़की हो या लड़का हो, तो हम क्यों मतलब लोगों की मतलब खुद मासूमों की जान लेते हैं। हम देखते हैं लिंग जांच कराते हैं या लड़की होने से मार देते हैं या फेंक देते हैं, या लिंग जांच कराने से लड़की है बोलते हैं तो पेट में ही उसे मार देते हैं, अबॉर्शन करवा देते हैं, मिसकैरेज हो गया बोल करके ऐसा बहाना मारते हैं। और बहुत सारी बातें हैं जो हम मतलब नहीं चाहते हैं कि लड़की हो इस प्रकार से। जब परमेश्वर पक्षपात नहीं कर रहा है कि हमें लड़की हो या लड़का हो, है ना। और इस प्रकार से देखेंगे, जब हम देखेंगे कि आज संसार में, पूरे दुनिया में, मनुष्य जाति में, समाज में लड़की का भी हो- जितना मतलब जरूरी है उतना लड़के का भी जरूरी है, जितना लड़के की आवश्यकता है उतना लड़की की भी आवश्यकता है। तो ये सभी बातें हमें जानना जरूरी है। आज लोग आ, सामान की तरह छांटते हैं, सब्जी की तरह छांटते हैं बच्चे को, मतलब लड़का या लड़की को छांट करके, बच्चा छांट करके पैदा करते हैं। लड़की होगी तो अच्छा नहीं है, लड़का होगा तो खुशी मनाते हैं। वो कभी-कभी देखिएगा जब हॉस्पिटल में हम जाते हैं तो हॉस्पिटल में क्या होता है, लड़का हुआ है मुबारक हो ऐसे बोलते हैं, तो सीना तन जाता है और एकदम अच्छे से खुशी होकर के मैं आज तो वो नर्स को जो खुशखबरी सुनाती है उसे हज़ार का या पाँच सौ का नोट देते हैं और खुश हो जाते हैं। लेकिन जब वो नर्स आती है, मुबारक हो लड़की हुई है बोलने से, ये ऐसा करके सर झुका देते हैं और पता नहीं क्यों चिंतित, क्यों परेशान रहते हैं। अरे उनको देखो जा करके जो बाप नहीं बन पाए हैं आज तक, ना मर्द घोषित हो चुके हैं। अरे उनको देखो जा करके जो माँ नहीं बन सकी आज तक के, बांझ घोषित हो चुकी है। आज वो तरसते हैं बच्चे के लिए, लेकिन उन्हें बच्चा नहीं मिलता है। आज वो रोते बिलखते हैं समाज में इज्जत पाने के लिए, लेकिन वही बच्चा के खातिर उन्हें इज्जत नहीं मिल पाता है समाज में। अरे लड़की हो या लड़का हो, माँ बाप तो बन रहे हो, हैं? परमेश्वर तो तुम्हारे कोख में वो आ, अपनी आशीष दे रहा है, वो आशीर्वाद दे रहा है। आज कितने सारे बांझ औरतें हैं जो तड़प रही हैं बच्चों को। आज कितने सारे ऐसे बाप हैं, ऐसे मर्द हैं जो बाप बनने के लिए तड़प रहे हैं, जो अपने बच्चे को अपने हाथ में खिलाने के लिए तड़प रहे हैं। वो इतने परेशान और बिलखते रहते हैं, रोते रहते हैं।
तो इस प्रकार से अगर हमें छांट करके ही बच्चे लेना है तो क्यों ना अगर आपको लड़का ही चाहिए, लड़की नहीं चाहिए, तो आप अनाथ आश्रम जाइए और लड़के को उठा लीजिए, है ना, लड़के को उठा लीजिए, गोद ले लीजिए, क्योंकि उससे क्या है, ईश्वर आपको और आशीष देगा कि एक अनाथ को, एक बेसहारा को आपने सहारा दिया और उसे परवरिश करने के लिए आपने चुना, तो परमेश्वर इससे खुश होकर के आपको बहुत आशीष देगा और आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां भर देगा। और वो लड़का जब बड़ा होगा तो उस, वो भी मेरे माता-पिता नहीं होने के बावजूद भी इन्होंने मुझे गोद लिया है, ये समझ करके आपका आज्ञा का पालन करेगा, आपको कभी तंग नहीं करेगा, आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां भर देगा और आपके लिए अपना सेवा देगा। इस प्रकार से वो अपना जीवन मतलब माता-पिता को देगा। दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं, इस बात को गौर से सुनिएगा, क्योंकि ये बात जब आप सुनेंगे समझेंगे तो आपका दिमाग खुल जाएगा। ये जो लोग सोचते हैं कि लड़की पैदा ही ना हो, जो लोग जितने भी लोग हैं जो आजकल माँ बनते हैं या बाप बनते हैं, उन लोग सोचते हैं कि लड़की पैदा ही ना हो, लेकिन वो ये भूल चुके हैं, उनको समझ में नहीं आ रहा है, उनकी आंखों में पर्दा लग चुका है, वो अंधे हो चुके हैं और उनका दिमाग खोखला हो चुका है, वो मूर्ख जैसे हरकतें कर रहे हैं और बेवकूफ़ बन चुके हैं, क्योंकि ईश्वर ने हमें दिया है दोनों चीज। और आज जो चाहते हैं कि लड़की पैदा ही ना हो तो वो भूल चुके हैं। अरे लड़की पैदा ही नहीं होगी तो माँ कहाँ से आएगी, बहन कहाँ से आएगी, हैं? माँ कौन बनेगा, बहन कौन बनेगी, हैं? पत्नी कौन बनेगी, दादी कौन बनेगी, नानी कौन बनेगी, सास कौन बनेगी और बहू कौन बनेगी? ये तो हम भूल ही जाते हैं। अगर इस दुनिया से लड़की का वजूद ही मिट जाए, औरतों का वजूद ही मिट जाए, तो क्या पुरुष क्या करेंगे, क्या करेंगे? अरे ईश्वर ने खुद ब खुद ये दुनिया मतलब औरत के बिना अधूरी थी। ये मनुष्य का जो जगत है, मनुष्य की जो संसार है, मनुष्य का समाज है, ये औरत के बिना अधूरी थी। तो ईश्वर ने खुद आदम के लिए हव्वा बनाया, उसकी पसली में से एक औरत का निर्माण किया और पुरुष के लिए औरत बनाया। तो आज हर पुरुष के लिए एक औरत की आवश्यकता है, तो हर पुरुष के लिए औरत की आवश्यकता है, तो हम क्यों औरत को और बेटी को और लड़की को इस दुनिया से ख़त्म करने के फिराक में हैं और ना ही उनका इज्जत करते हैं, ना ही उसका कदर करते हैं। ईश्वर ने हमें वो तोहफा दिया है, पुरुष जाति को ईश्वर ने स्त्री को तोहफा दिया है, वो प्रेम का वो भेंट है जो ईश्वर ने हमें दिया है, तो उसका हमें इज्जत और कदर करना है, उसके प्रेम को समझना है।
और वो स्त्री हमारी माँ हो सकती है, हमारी बहन हो सकती है, हमारी पत्नी हो सकती है, हमारी दादी हो सकती है, हमारी नानी हो सकती है, हैं, हमारी सास हो सकती है या हमारी बहू भी हो सकती है। इस प्रकार से वो कोई भी रूप में हमारे जीवन में आ सकते हैं और आते रहते हैं। तो लोग यही सोचते हैं कि स्त्री इस दुनिया में पैदा ही ना हो। तो ऐसा मूर्खता रूपी बात हमें नहीं सोचना है और ना ही करना है। अगर आपके जैसे सोच इस दुनिया में सबका हो जाए कि लड़की पैदा ही ना हो और सब लड़की को मारने लग जाए, तो इस दुनिया में तो लड़की होंगे ही नहीं। फिर फिर किससे शादी करोगे, किसे माँ कहोगे, हैं, किसे बहू कहोगे और क-, किसे दादी कहोगे, किसे नानी कहोगे? इस दुनिया का तो वजूद ही खत्म हो जाएगा। तो ये, ये थोड़ी सोच को अब हमको बदलना है। और रही बात वंश बढ़ाने का, तो वंश बढ़ाने का चिंता मत करिए। ईश्वर हम सभी को देता है, एक ना एक दिन वो देगा और हमारा वंश बढ़ेगा। और ऐसे भी नहीं है कि आप वंश बढ़ाने के लिए इस दुनिया में आए हो। ईश्वर की सही पहचान करो, ईश्वर को अपने जीवन में बसने दो, क्योंकि यहाँ पे आपका वंश का चिंता ना करें, आपका वंश का चिंता ईश्वर करेगा। और ये सभी बातों को ईश्वर के हाथ में सौंप दो। क्या उन लोग खुश नहीं हैं जिनके दस-दस लड़कियां हैं, जिनके पांच-पांच लड़कियां हैं, छह-छह लड़कियां हैं, हैं, तीन-तीन लड़कियां हैं? क्या वो वंश बढ़ाना नहीं चाहते? तो ये सभी बातें मायने रखती हैं। हमको खुशी चाहिए, मन में शांति चाहिए। मृत्यु के बाद हमें ईश्वर के पास जाना है, हमें बेदाग होकर के जाना है। ये सभी बातों को, अपने जीवन को, अपने आत्मा को, अपनी सारी चिंताओं को ईश्वर को सौंपना है। तब हमें ईश्वर सही मार्ग और सत मार्ग पर चलाएगा, सत्य ज्ञान देगा। तो इस विषय को अपने जीवन में उतारना है। तो दोस्तों, आज हमने सीखा कि क्या हमारे जीवन में या हमारे समाज में या हमारे पति पत्नियों के बीच में या घर परिवार में लड़की की आवश्यकता है या नहीं है, जो लोग लड़की को मारते हैं। इस विषय पर आज हमने सीखा। इसी प्रकार से नए-नए वीडियो के साथ हम आपके पास लाते रहेंगे और हमारा life show देखना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे, अ, व्हाट्सअप नंबर पर व्हाट्सअप करें, हमें ईमेल करें। जल्द ही हमारा वेबसाइट आने वाला है, उस वेबसाइट में रजिस्ट्रेशन करवाएं और free of bible training course अपनाएं, मोटिवेशन क्लास और हेल्प ग्रुप में अपना नाम जुड़वाएं, life show हेल्प ग्रुप में। और इस प्रकार से परमेश्वर की सेवा कर सकते हैं हम। किस प्रकार से? हेल्प ग्रुप एक ऐसा ग्रुप है जिसमें हम लोगों की मदद करते हैं, जितने, जिसमें जितने भी लोग हैं, लूले लंगड़े भिखारी अनाथ जो फुटपाथ में पड़े हुए हैं, जो हॉस्पिटल में हैं, इस प्रकार से हम उनके पास जाकर के प्रभु का सुसमाचार सुनाते हैं और उसका, अ, मदद करते हैं, उनकी ज़रूरतों को पूरी करते हैं। तो इस प्रकार से आप हमारा, अ, सहयोग करें, life show का सपोर्ट करें और अपना हर महीने का एक छोटा सा डोनेशन हमें सेंड करें।
आज बहुत सारे लोगों के पास समय नहीं है दोस्तों परमेश्वर की सेवा करने के लिए, परमेश्वर का मदद करने के लिए। परमेश्वर का मदद यान-, मदद यानी कि प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा है? प्रभु यीशु मसीह ने ये कहा है कि इन छोटे में से छोटे लोगों के साथ जो तुम करते हो वो मेरे साथ करते हो। तो छोटे में से छोटे लोग कौन हैं? प्रभु यीशु मसीह बोले ना, जब मैं भूखा था, मैं नंगा था, मैं प्यासा था, मैं बंदीगृह में था, मैं बीमार पड़ा था, क्या तुमने मेरी सुधि ली? तो हम क्या जवाब देंगे? हम प्रभु तेरे को कब देखे? लेकिन न्याय के समय वो बोलते हैं कि इन छोटे में से छोटे लोगों के साथ, यानी कि जो भूखे हैं, जो नंगे हैं, जो प्यासे हैं, जो गरीब हैं, जो बी-, अ, बीमार पड़े हैं, जो जेल खानों में, इन ये सभी लोगों के हमें सुध ही लेना है। तो आज लोगों के पास तो समय नहीं है, तो आप हमारा सपोर्ट करेंगे तब हम जा करके उनकी मदद कर सकते हैं। इस प्रकार से हमारा जो ग्रुप है, हेल्प ग्रुप, वो लोगों की मदद करता है। तो जिस प्रकार से आप एक महीने का हर एक प्रकार का बिल बना करके रखे हैं, बिजली बिल, अ, घर का पानी का बिल, ट्यूशन फीस बिल और टीवी चैनल का बिल और राशन का बिल, इस प्रकार से तो हमें भी एक आत्मिक जीवन का बिल हमें एक जोड़ करके रखना है, क्योंकि वचन में लिखा है स्वर्ग में धन इकट्ठा करो जहां ना तो कीड़े लगते, ना तो काई लगते, ना तो चोर चोरी करता है। प्रभु यीशु मसीह भी कहते हैं अधर्म के धन से अपने लिए स्वर्ग जाने के लिए मित्र बना लो। और क्या लिखा है वचन में? ये भी लिखा है कि जहां तेरा धन होगा वहां तेरा मन होगा। तो हमारा धन कहाँ जा रहा है? हमको वो जो अधर्म का धन है, अधर्म का धन इसलिए बोलते हैं क्योंकि वही धन के लिए पाप होता है आज सभी जगत में, सारे दुनिया में। तो उसी धन से हम एक आत्मिक जीवन को, अपने जीवन को बचाएं, आत्मिक जीवन को बनाएं। तो थोड़ा-थोड़ा करके उस लिस्ट में जोड़ें अपने राशन का बिल के लिस्ट में, और हर महीना हमें जितना भी बनता है डोनेशन सेंड करें हमारे स्टेट बैंक के अकाउंट नंबर पे, हमारे पेपल अकाउंट नंबर पे और हमारे पेटीएम अकाउंट नंबर पे। इस प्रकार से आप हमारे साथ मिल करके, life show के साथ मिल करके परमेश्वर की सेवा कर सकते हैं, उन गरीब और असहाय लोगों की मदद कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार से हम मिलते रहेंगे और नए-नए वीडियो के साथ आपके पास आते रहेंगे, और इसी प्रकार से और बहुत सारी bible की ज्ञान को हम आपको बताते रहेंगे और लोगों की सोच को बताते रहेंगे, इस दुनिया के रीति को बताते रहेंगे, और हमें समझना है, सीखना है। और इसी प्रकार से हम, अ, मिलेंगे। तब तक के लिए हम आप सभी से अलविदा लेना चाहेंगे। परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। नमस्कार, गुड बाय।